सो फ्रेंड, अब बहुत ही जल्द दिवाली आने वाला है और उससे पहले जितने भी शॉपिंग साइट्स हैं जैसे कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, इन सब में आप लोग को काफ़ी सारे सेल देखने को मिल जाएंगे। सेल में काफ़ी अच्छा डील मिल जाता है, काफ़ी अच्छे डिस्काउंट मिल जाते हैं और इस वजह से काफ़ी सारे लोग सेल में ही परचेस करना पसंद करते हैं, सेल में ही शॉपिंग करना पसंद करते हैं। बट कुछ लोग के साथ scam हो जाता है, fraud हो जाता है और उन्हें नुकसान झेलना पड़ता है। तो क्या इस डर से हमें online shopping नहीं करना चाहिए? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। online shopping आप कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बट online shopping करते हुए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, हमें aware रहना चाहिए, जिससे कि हमारे साथ कभी भी scam ना हो सके, कभी भी fraud ना हो सके। तो आज का ये video इसी टॉपिक पर है। आज मैं आप लोगों को कुछ टिप्स शेयर करने वाला हूँ। अगर आप इसे फॉलो करेंगे online shopping करते हुए तो आपके साथ कभी भी fraud नहीं होगा, कभी भी scam नहीं होगा। तो ध्यान से देखिए इस पूरे video को। सो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं यश, आप देख रहे हैं Sharmaji Brothers. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। सो फ्रेंड, किसी भी प्रोडक्ट को ऑर्डर करने से पहले आप लोग को उसका return and replacement policy check करना चाहिए। तो ये आप कहाँ पर चेक कर सकते हैं ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो ऑर्डर पेज में आप लोग को प्रोडक्ट का डिटेल देखने को मिल जाएगा, उसके नीचे आप लोग को उसका प्राइस देखने को मिल जाएगा और जब आप प्राइस से भी नीचे जाएंगे तो वहाँ पर आप लोग को उस प्रोडक्ट का रिटर्न एंड रिप्लेसमेंट पॉलिसी देखने को मिल जाएगा। रिटर्न एंड रिप्लेसमेंट पॉलिसी होता क्या है ये मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ। तो एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपके प्रोडक्ट में सेवन डेज का रिटर्न पॉलिसी दिया गया है तो सात दिन के अंतर्गत आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं और आप लोग को फुल रिफंड मिल जाएगा। अगर आपके प्रोडक्ट में सेवन डेज का रिप्लेसमेंट पॉलिसी दिया गया है तो सात दिन से पहले आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। रिप्लेसमेंट पॉलिसी में आप लोग को सिर्फ रिप्लेस का ऑप्शन मिलेगा, आपको रिटर्न या फिर एक्सचेंज का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा। रिप्लेस आप कब कर सकते हैं ये भी मैं आप लोग को बताता हूँ। तो अगर आपको एक डैमेज्ड प्रोडक्ट रिसीव हुआ है या फिर आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट ऑर्डर किया है जो कि डिजिटल प्रोडक्ट है और वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है, उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, तो इन दो सिचुएशन में आप अपने प्रोडक्ट को रिप्लेस कर सकते हैं। तो आपको सेम पीस दूसरा दे दिया जाएगा। रिप्लेसमेंट पॉलिसी में आप लोग को रिटर्न का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यह बात आप नोट करके रखिए। रिप्लेसमेंट पॉलिसी में भी रिटर्न का ऑप्शन होता है बट वो रेयर केस में होता है। जैसे कि मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। अगर आपने ब्लैक कलर का शूज़ ऑर्डर किया है और आप लोग को ब्लू कलर का शूज़ रिसीव हुआ है तो इस केस में आप अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं, बट वो आप अपने एंड से नहीं कर पाएंगे क्योंकि प्रोडक्ट के पेज पर तो आप लोग को रिटर्न का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इस सिचुएशन में आप लोग को अपने शॉपिंग साइट के कस्टमर केयर को कॉल करना है। वहां पर आप लोग को अपनी जो प्रॉब्लम है वो बतानी है कि आपको एक रॉन्ग प्रोडक्ट रिसीव हुआ है, तो वो अपने एंड से एक रिटर्न प्लेस करेंगे और फिर आप लोग को उसका रिफंड मिल जाएगा। तो सिर्फ यही सिचुएशन में आप रिप्लेसमेंट पॉलिसी के अंतर्गत रिटर्न कर सकते हैं। तो रिटर्न एंड रिप्लेसमेंट पॉलिसी के बाद आप लोग को रिव्यू एंड रेटिंग भी चेक करना चाहिए। अब रिव्यू एंड रेटिंग आप कहाँ पर चेक कर सकते हैं ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो रिप्लेसमेंट एंड रिटर्न पॉलिसी से आप जब नीचे जाएंगे तो वहाँ पर आप लोग को उस पेज में उस प्रोडक्ट का रेटिंग एंड रिव्यू भी देखने को मिल जाएगा। रेटिंग एंड रिव्यूज होता क्या है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो आप तो अभी इस प्रोडक्ट को परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं, बट काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी इसे परचेस कर लिया है। तो जिन लोगों ने इसे परचेस कर लिया है उन्होंने इस प्रोडक्ट को एक रेट दिया होगा, एक रिव्यू लिखा होगा, जिसे रीड करके हम इस प्रोडक्ट के बारे में और भी जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग को इसका रेटिंग देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर मोस्टली फाइव के कैटेगरी में होता है। तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपके प्रोडक्ट को जितने भी लोगों ने परचेस किया है उन्होंने कितना रेट दिया है। आप इसे यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कितने लोगों ने फाइव स्टार दिया है, कितने लोगों ने इसे फोर स्टार का रेटिंग दिया है। तो आप इसके रेटिंग के हिसाब से इसकी क्वालिटी का जज कर सकते हैं। इसके साथ साथ काफ़ी सारे लोगों ने इसके लिए रिव्यू लिखा होगा, तो रिव्यू में आप पढ़ सकते हैं कि इस प्रोडक्ट में क्या अच्छाई है या फिर अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तो काफ़ी सारे लोगों ने वो भी शेयर किया होता है। तो आप ये भी जान सकते हैं कि इस प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो इसे देखने के बाद आप लोग को क्लियर हो जाएगा कि आपका जो प्रोडक्ट है वो किस क्वालिटी का है और उसमें आप लोग को क्या क्या बेनिफिट्स मिल जाते हैं और अगर कुछ उसमें खामी है तो वो भी आप यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। तो ये चेक करना भी काफ़ी ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद आप उस प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के बाद आप लोग को क्या करना है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जब डिलीवरी एजेंट उस प्रोडक्ट को आपको डिलीवर करने आएंगे तो आपको उसे रिसीव करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको रिसीव करने से पहले पूरे पैकेज को अच्छे से चेक कर लेना है। अगर वो बॉक्स में आया है तो पूरे बॉक्स को चेक कर लेना है, बॉक्स कहीं से डैमेज तो नहीं है, बॉक्स कहीं से फटा हुआ तो नहीं है। और अगर वो पैकेट में आता है तो आपको उस पैकेट को चेक कर लेना है, वो कहीं से सील ब्रेक तो नहीं है। ये सारी चीज़ें देख लेने के बाद ही आपको उसे रिसीव करना है। देन आपको डिलीवरी एजेंट को ओटीपी बताना है। ओटीपी आपको तब बताना पड़ता है जब आपने प्रीपेड ऑर्डर किया है। तो ओटीपी बताने के बाद अगर आप कोई डैमेज देखेंगे उसके बाद आप उसे रिटर्न करना चाहेंगे तो वो रिटर्न नहीं होगा। इसलिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि पहले आप पैकेज को पूरी तरीके से अच्छे से चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद ही आप डिलीवरी एजेंट को ओटीपी शेयर कीजिएगा। तो पैकेज तो आपने रिसीव कर लिया है, बट बिना वीडियो शूट किए आपको उस पैकेज को ओपन नहीं करना है। वीडियो आप लोग को इसलिए शूट करना है ताकि आपका जो पैकेज है उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आपके पास वो वीडियो एज अ प्रूफ रहे। वीडियो आप लोग को कैसे शूट करना है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के बाद उस पैकेज में जो ऑर्डर डिटेल है उसे आपको रिकॉर्ड कर लेना है ताकि उसका जो ऑर्डर आईडी है वो वीडियो में रिकॉर्ड हो जाए। उसके बाद आपको पैकेज को चारों तरफ से अच्छे से वीडियो में शोकेस कर देना है ताकि वीडियो में ये क्लियर हो जाए कि उस पैकेज को आप पहली बार ओपन कर रहे हैं वीडियो शूट करते हुए, उससे पहले आप लोगों ने उसे ओपन नहीं किया है। उसके बाद आप लोग को अपने पैकेज को ओपन करना है। एक बात का आप ध्यान रखें, आपका जो पैकेज है वो पूरे वीडियो में बिल्कुल फ्रेम में रहे, वीडियो फ्रेम में रहे, वो पैकेज वीडियो फ्रेम से बाहर ना जाए ताकि ऐसा ना लगे कि आप उस प्रोडक्ट को हटाकर यानी कि उस पैकेज को हटाकर कोई दूसरा पैकेज ओपन कर रहे हैं। ये बात का आप ध्यान रखिएगा। तो पैकेज ओपन करने पर अगर आपको सही प्रोडक्ट मिल जाता है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, तब तो काफ़ी अच्छी बात है।
अगर आपको ऐसी समस्या आती है जैसे कि आपने कोई प्रोडक्ट दूसरा ऑर्डर किया था और आपको कोई डिफरेंट प्रोडक्ट मिल गया है, या फिर आपका जो प्रोडक्ट है वो डैमेज्ड है, या फिर आपने पैकेज ओपन किया और आपको कुछ भी नहीं मिला, यानी कि आपको खाली बॉक्स मिला है, अगर इस तरह की समस्या आपको आती है तो आपने जिस भी साइट से उसे ऑर्डर किया था आपको उस साइट के कस्टमर केयर से कांटेक्ट करना है और उनको अपनी प्रॉब्लम बतानी है। बिना वीडियो दिखाए अगर वो आपकी हेल्प करते हैं, आपको रिफंड प्रोवाइड कर देते हैं, तब तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर वो आपकी हेल्प नहीं करते हैं तब आपका जो वीडियो है वो काम आएगा। आप उस वीडियो को उस कस्टमर एजेंट को, यानी कि जो भी कंपनी है उसे आप सेंड करेंगे, वो उस वीडियो को वॉच करने के बाद आपकी प्रॉब्लम को, आपकी बात को डिनाई नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए किसी भी पैकेज को ओपन करते हुए वीडियो शूट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ कुछ महंगे प्रोडक्ट में आप लोग को ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन मिल जाता है। तो ओपन बॉक्स डिलीवरी होता क्या है ये मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ। तो अगर आपने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया है जिसमें आपको ओपन बॉक्स डिलीवरी मिला है, तो उसमें डिलीवरी एजेंट आपके प्रोडक्ट को जब डिलीवर करने आएंगे तो वो आपको बॉक्स को ओपन करके दिखाएंगे। आप अपने प्रोडक्ट को चेक कर सकते हैं। अगर आपका प्रोडक्ट बिल्कुल सही है तब आप उसे रिसीव करेंगे, देन आप डिलीवरी एजेंट को ओटीपी शेयर करेंगे। अगर पैकेज ओपन करने पर प्रोडक्ट में कोई प्रॉब्लम निकलती है तो डिलीवरी एजेंट खुद उसको वापस ले जाएंगे और उस प्रोडक्ट के बदले आपको या तो रिफंड मिल जाएगा या तो आपको रिप्लेसमेंट मिल जाएगा। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ओपन बॉक्स डिलीवरी फैसिलिटी तो काफ़ी अच्छी है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगा, हम प्रोडक्ट को चेक करेंगे उसके बाद ही रिसीव करेंगे। तो इसमें भी एक दिक्कत हो सकती है अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो। जो डिलीवरी एजेंट है वो सिर्फ आपका प्रोडक्ट तो लेकर नहीं आएंगे, वो काफ़ी सारे कस्टमर का प्रोडक्ट लेकर आएंगे, तो उन्हें टाइम काफ़ी ज़्यादा मैनेज करना पड़ता है और उस वजह से कई बार वो इतना फटाफट आपको बॉक्स को ओपन करके दिखाएंगे कि आप बॉक्स कंटेंट को, आप अपने प्रोडक्ट को अच्छे से चेक नहीं कर पाएंगे। और एक बार अगर आप उनको ओटीपी बता देते हैं, उसके बाद अगर आपको प्रोडक्ट में कोई भी डैमेज दिखता है या फिर आपके बॉक्स कंटेंट में कोई पार्ट मिसिंग होता है, उसके बाद आप कंपनी को बोलेंगे कि आपके साथ ये प्रॉब्लम हुई है, तो वो बिल्कुल भी आपकी हेल्प नहीं करेंगे, क्योंकि ओपन बॉक्स डिलीवरी के टर्म एंड कंडीशन में लिखा होता है एक बार आप ओटीपी शेयर कर देंगे डिलीवरी एजेंट को, उसके बाद अगर आपके प्रोडक्ट में कोई भी प्रॉब्लम आती है डैमेज से रिलेटेड या फिर पार्ट मिसिंग से रिलेटेड, तो फिर आपको कोई भी हेल्प नहीं दिया जाएगा। तो इस सिचुएशन में आप लोग को क्या करना है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो अगर आपको ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन मिला है तो जब डिलीवरी एजेंट आएंगे वो बॉक्स ओपन करके आपको प्रोडक्ट दिखाएंगे, तो आप खुद अच्छे से उस प्रोडक्ट को चेक कर लीजिएगा और आपके जो बॉक्स कंटेंट है उसको भी अच्छे से चेक कर लीजिएगा। अगर कोई पार्ट मिसिंग होता है तो आप उसे रिसीव ना करें, अगर आपके प्रोडक्ट में कोई डैमेज दिखता है तो आप उसे रिसीव ना करें। एक बार ओटीपी शेयर करने के बाद आपको रिप्लेसमेंट या रिफंड का बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये दिक्कत हो जाती है ओपन बॉक्स डिलीवरी में, तो आपको इसके लिए भी aware रहना है।
आपके प्रोडक्ट में ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन है या नहीं, ये आप कैसे चेक कर सकते हैं, ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जब आप प्रोडक्ट ऑर्डर करने के लिए ऑर्डर पेज में जाएंगे, बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, अपना एड्रेस फिल करेंगे, उसके बाद अगर आपके प्रोडक्ट में ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन होगा तो इस पेज में आप लोग को ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपके प्रोडक्ट में ओपन बॉक्स डिलीवरी का फैसिलिटी नहीं होगा तो यहाँ पर आपको ये मैसेज देखने को नहीं मिलेगा। एक चीज़ मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, फ्लिपकार्ट में ये ओपन बॉक्स डिलीवरी के नाम से है और ये सेम फैसिलिटी अमेजोन में ओपन बॉक्स इंस्पेक्शन के नाम से है। दोनों का मतलब एक ही है, बस एक में डिलीवरी है, एक में इंस्पेक्शन लिखा हुआ है। एक चीज़ मैं आप लोग को और बता देना चाहता हूँ, सभी प्रोडक्ट में आप लोग को ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन नहीं मिलता है, ये कुछ लिमिटेड प्रोडक्ट में ही मिलता है। अगर आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट ऑर्डर किया है जिसमें आप लोग को इंस्टॉलेशन की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि एसी, स्मार्ट टीवी, और आपको उसमें ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन नहीं मिला है, तो फिर आपको उस पैकेज को ओपन नहीं करना है। जो इंस्टॉलेशन टीम है वही उस पैकेज को ओपन करेगी, क्योंकि अगर आप उस पैकेज को ओपन कर देंगे, अगर आपके प्रोडक्ट में कोई डैमेज निकलता है या फिर बॉक्स कंटेंट में कोई पार्ट मिस निकलता है, तो फिर आपको रिफंड या फिर रिप्लेस नहीं मिल पाएगा। बट जब इंस्टॉलेशन टीम उसे ओपन करेंगे और उनके साथ ये प्रॉब्लम होती है कि प्रोडक्ट में कोई डैमेज निकलता है या फिर कोई पार्ट मिस होता है, तो वो आपकी हेल्प करेंगे आपके रिफंड के लिए या फिर रिप्लेसमेंट के लिए। तो इसलिए ऐसे प्रोडक्ट को आप लोग को ओपन नहीं करना है। अगर आपके प्रोडक्ट में ओपन बॉक्स डिलीवरी का ऑप्शन मिला है, एग्जाम्पल के तौर पर आपने एक स्मार्ट टीवी ऑर्डर किया है और आपको उसमें ओपन बॉक्स डिलीवरी का फैसिलिटी मिला है, तो फिर आपको उसे ओपन करके ही रिसीव करना है, बट आपको उस टीवी को पावर ऑन नहीं करना है। जो इंस्टॉलेशन टीम है वही उसको इंस्टॉल करेंगे, वही उसको पावर ऑन करेंगे, क्योंकि अगर आप खुद से पावर ऑन कर देंगे तो कई बार कंपनी जो है वो वारंटी लैप्स कर देती है, तो फिर आप लोग को उसका वारंटी नहीं मिल पाएगा। सो फ्रेंड, जितने भी टिप्स अभी मैंने आप लोग को शेयर किए हैं, अगर आप online shopping करते हुए इन्हें फॉलो करेंगे तो आपके साथ कभी भी fraud नहीं होगा, कभी भी scam नहीं होगा। तो अगर आप लोग को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली मेंबर के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि किसी के भी साथ fraud ना हो, किसी के भी साथ scam ना हो। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है online shopping से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोग को रिप्लाई जरूर करूंगा। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को वॉच करने के लिए आप हमारे Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं आपसे मिलूंगा अपने अगले video में, तब तक के लिए be happy, keep safe, thank you.